आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। 16 अक्टूबर के current affairs हम बात करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। सो पीएमएलए और सुप्रीम कोर्ट ने क्या डायरेक्टिव दिए हैं, आपको पता है कि prevention of money laundering act, ये जो एक्ट है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सुप्रीम कोर्ट ने बेल दे दी है यहाँ पे। पीएमएलए में आपको बता दूं कि बेल मिलना बहुत ही मुश्किल है, लेकिन जो बीमार हैं, जो वीक हैं, उनको सुप्रीम कोर्ट ने बेल दे दी है। Chief justice D Y Chandrachud, वैसे आपको बता दूं अब अगले चीफ जस्टिस खन्ना, जस्टिस खन्ना होने वाले हैं, संजीव खन्ना। तो उन्होंने कहा कि देखिए, समझिए कि आप बेल लीगल राइट होता है और जो कमज़ोर है, जो बीमार है, आपको बेल देनी पड़ेगी, चाहे जितने भी स्ट्रिक्ट प्रोविजंस हो, मान के चलिए। तो अमर साधुराम मूलचंदानी 67 ईयर्स के हैं, वो सेवा विकास कोऑपरेटिव बैंक के चेयरपर्सन थे। उन्होंने, उनको ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग के लिए आरोप, गिरफ्तार किया था। तो यहाँ पे मेडिकल कॉलेज और sir J J group of hospitals ने इनकी डेथ को कंफर्म किया, अरे सॉरी डेथ कह रहा हूँ कि मतलब इनकी बेल को कंफर्म किया कि इनके हेल्थ ग्राउंड, मतलब ये बीमार है तो इनको बेल दे देनी चाहिए। अब इससे पहले इनकी बेल को रिजेक्ट किया गया था बॉम्बे हाई कोर्ट ने अगस्त 2023 में। तो सुप्रीम कोर्ट, अगर सुप्रीम कोर्ट ने फ्रेश मेडिकल इवैल्यूएशन 4 अक्टूबर को ऑर्डर किया और उसमें वही था कि हाँ ये बेल देनी चाहिए। तो मुकुल रोहतगी जो कि मुकुल मूलचंदानी की तरफ से रिप्रेजेंट हो रहे थे, उन्होंने कहा कि देखिए किडनी डिजीज है इनको और डेली एक्टिविटीज कस्टडी में नहीं कर सकते ये। दूसरा, भारत कनाडा रिलेशन, आपको पता है कि भारत और कनाडा के रिलेशन बहुत खराब हो गए हैं। इधर क्या हुआ कि जस्टिन ट्रूडो ने भारत के ऊपर आरोप लगाए हैं कि निज्जर के किलिंग के पीछे भारतीय सरकार इन्वॉल्व है और लॉरेंस बिश्नोई के साथ मिलकर उसने ये किलिंग्स करवाई है। तो वहां से डिप्लोमेट को एक्सपेल किया, इधर भारत ने भी एक्सपेल कर दिया। समझ रहे हो, पर्सन ऑफ इंटरेस्ट बोला है यहाँ पे कि यहां समझिए कि जो भारतीय हैं they are the person of interest और उन्होंने दिक्कत पैदा की है। तो भारत ने भी फिर सारे डिप्लोमेट्स को भगा दिया, भगे यहां से। तो अब वही है। अब देखिए इसमें क्या है ना कि जो एक्यूजेशंस लगाए जा रहे हैं कनाडा ने, कनाडा की तरफ से, आपको पता है कि अगले साल कनाडा में इलेक्शन आने वाला है और जस्टिन ट्रूडो इसी का ही वेट कर रहे हैं। अब उनकी जो न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी है जगमीत सिंह, उन्होंने जो है वो अपना सपोर्ट विड्रॉ कर लिया। इनको पता है कि अगर हम खालिस्तान का कॉज नहीं उठाएंगे तो हम अगले साल इलेक्शन जीतने नहीं वाले, क्योंकि वैसे भी कंजर्वेटिव पार्टी अगले साल इलेक्शन जीतने वाली है। तो ये पूरा का पूरा वोट बैंक पॉलिटिक्स, और यही भारत ने आरोप लगाया कि मेरे भाई वोट बैंक पॉलिटिक्स करना बंद करो। आसियान मीटिंग, आपको पता है कि अभी एससीओ मीटिंग हुई, अब ASEAN meeting, South East Asian leaders जो हैं उन्होंने एक प्रॉम्प्ट एग्रीमेंट, मतलब उन्होंने कहा कि जो साउथ चाइना सी है उसमें सही कोड ऑफ कंडक्ट होना चाहिए, इंटरनेशनल लॉ को एडहियर करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो म्यांमार में जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है उसको तुरंत रोकना चाहिए। यहां समझिए कि पीस टॉक्स होनी चाहिए ताकि सिविल वॉर को खत्म किया जा सके, ये हिसाब किताब है। तो आपको पता है कि आसियान और सार्क को रिवाइव करने की बात की जा रही है। कहा जा रहा है कि इसको आप रिवाइव करिए कुछ भी करके, क्योंकि ये भारत नहीं कह रहा है, ये पाकिस्तान और बांग्लादेश कह रहा है, क्योंकि उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब साउथ चाइना सी में आपको बता दूं कि चाइना जो है वो दबदबा बनाता जा रहा है। फिलीपींस, वियतनाम कह रहे हैं कि भैया कुछ करो, अमेरिका से गुहार लगा रहे कि आप कुछ करिए। अब आपको बता दूं कि तीन ट्रिलियन डॉलर ट्रेड हर साल यहां से पास होता है, आप विश्वास करेंगे? रशिया चाइना के साथ मीटिंग की। 1982 United Nation Convention on the Law of Seas, UNCLOS, ठीक है, आ, इसको भी चाइना नहीं मान रहा है और बोला कि देखिए कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स लेने पड़ेंगे वरना ऐसे काम चलेगा नहीं। तो आसियान ने यही बोला कि तुरंत जो वायलेंस हो रहा है उसमें उसको हटाइए और पीस टॉक्स को जो है वो आगे बढ़ाइए। उसके बाद एल्डरली पॉपुलेशन की बात करें तो यहाँ पे कुछ हुआ है भारत की तरफ से। तो एक तरीके से भारत का जो लिविंग मार्केट है, आपको बता दूं कि ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है। और यहाँ पे एल्डरली के क्या हालात हैं आपको बता दूं कि जो सीनियर्स जो इस समय साठ साल के करीब है वो इंडिपेंडेंट आज़ाद रह रहे हैं, क्वालिटी ऑफ लाइफ उनको चाहिए, मेडिकल नीड छोड़ दीजिए। तो एक कल्चरल शिफ्ट हमको देखने को मिल रहा है। इंडिपेंडेंट लिविंग्स स्पेशली जैसे टेम्पल टाउन्स वाराणसी में, यहाँ पे जो साठ साल बेटा हमारा बस एक वाराणसी में एक हमको फ्लैट दिला दो, ओके पापा आप जैसा। तो ये हो रहा है कि जो टेम्पल टाउन्स हैं, जो स्पिरिचुअल टाउन्स हैं, तो वहां पे हम ये देख रहे हैं कि ये जो चीजें हैं वो दी जा रही हैं, ठीक है, मतलब कि आप जाइए कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो यही चीज है। अब मार्केट पोटेंशियल पांच गुना ज्यादा बढ़ने वाला है। 2030 तक पेनिट्रेशन लगभग अभी मतलब वैसे तो तीन परसेंट तक होगा, लेकिन डेवलप्ड कंट्री में हालांकि दस परसेंट तक नहीं, सॉरी अरे यार, तो पेनिट्रेशन अच्छा खासा होगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो अमेरिका में हम देखते हैं कि जो इंडियंस जो वहां के सीनियर्स हैं वो घर को खरीद लेते हैं, तीस परसेंट खाली किराए पे रहते हैं। डिमांड लगातार बढ़ती जा रही है। आपको बता दूं कि जो सीनियर लिविंग यूनिट्स हैं वो लगभग 18 लाख से 20 लाख तक 2024 तक हो जाएगी। करंट सप्लाई अभी खाली बीस हज़ार है, तो अच्छी बात है। लेकिन रीजनल डिस्पेरिटीज हमको देखने को मिलती है। जैसे साउथ इंडिया की बात करें तो 60 परसेंट जो करंट सीनियर लिविंग मार्केट है वो साउथ यहाँ पे है, और बाकी इंडिपेंडेंट लिविंग की यहाँ पे ज़्यादा हायर है। नॉर्थ में धीमे धीमे ये चीज़ें बदल रही हैं, ठीक है, तो कैचअप कर रहा है। सरकार भी इनिशिएटिव ले रही है, नीति आयोग में भी ज़्यादा केयर फैसिलिटी बनाई है, जो प्रोजेक्ट है वो सीनियर सिटीजन्स को ध्यान में रख के बनाई है, तो ये भी, और बाकी सर्विस अप्रोच तो है ही है, ठीक है। फ्यूचर यही है कि आगे आने वाले समय में 25 सालों में 2050 तक जो सीनियर पॉपुलेशन है वो डबल होने वाली है। तो एक तरीके से जो सीनियर लिविंग है, जो लोग रहेंगे बाहर, वो you know it will be, वो बहुत सही रहेगा। आखिरी आईडेक्स स्कीम क्या है भाई, ये डिफेंस में मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने innovation for defence and excellence iDEX scheme जो है ये लॉन्च कर दी है, और ये मैं फाइनेंस मिनिस्टर ने रिक्वेस्ट किया है, ठीक है।
तो यहाँ पे सबसे पहले जो फंडिंग स्टेटस है 90 परसेंट जो अप्रूव्ड बजट है चार सौ अट्ठानवे करोड़ का, वो आईडेक्स स्कीम के लिए यहाँ पे अप्रूव कर दिया है। 2021 से लेकर 2025 तक चार सालों तक ये पूरा का पूरा कवर होगा। 300 स्टार्टअप, एमएसएमई और इंडिविजुअल इनोवेटर्स जो हैं वो इसमें फाइनेंशियल सपोर्ट देंगे। यहाँ पे 20 पार्टनर इंक्यूबेटर्स हैं, ठीक है ना। तो आप ये मान के चलिए कि बहुत जबरदस्त, और सैंतीस प्रोडक्ट्स अभी तक डेवलप किए जा चुके हैं। लगभग 2370 करोड़ जो टोटल प्रोक्योरमेंट है वो यहाँ पे गया है। 800 करोड़ के कॉन्ट्रैक्ट्स जो है वो अभी तक दिए जा चुके हैं किस प्रोडक्ट्स के लिए। और अभी आपको बता दूं कि चार सौ सत्तानवे करोड़ के करीब आ, मतलब जो जितने भी आईडेक्स विनर हैं, ठीक है, जिनको ये प्रोजेक्ट दिए गए हैं, वो इतना भी पैसा उनको और चाहिए, ठीक है। अभी बहुत सारे लोग हैं जिनको ये दिया जा रहा है जो स्टार्टअप्स है इसमें, तो अच्छी बात है। बाकी रिवाइज्ड कॉस्ट कमेटी ने बोला है कि भाई देखिए एडिशनल फंड्स की ज़रूरत है ताकि स्कीम जो है वो आगे जाती रहे, क्योंकि डिफेंस में अगर जितना ज़्यादा हम बहुत ज़्यादा डिफेंस इंपोर्ट करते हैं, बाहर से हम बहुत कुछ मंगाते हैं, ठीक है ना। तो जो आईडेक्स विनर्स हैं उन्होंने डेढ़ करोड़ के करीब you know grant उनको इतना दिया है, ठीक है, और ये दस करोड़ तक एक्सपैंड किया है, राइट। ये हिसाब किताब है। अदिति इनिशिएटिव यहाँ पे लिया गया है, acting development of innovative technology with iDEX scheme. अब 25 करोड़ का यहाँ पे ग्रांट जो है वो दिया गया है, ठीक है ना। टोटल बजट साढ़े सात सौ करोड़ है। राजनाथ सिंह ने अदिति 2.0 इसको लॉन्च किया, इसमें एआई भी है, टेक्नोलॉजी, मिलिट्री, कम्युनिकेशन, तो ये सारी चीजें जो है वो दी जा रही है। और कोलैबोरेशन बड़े बड़े लोगों के साथ, बड़े बड़े कंपनीज के साथ। अभी आपको बता दूं कि आईडेक्स इनिशिएटिव ने 9000 एप्लीकेशन इसके अंदर आई हैं और साढ़े चार सौ स्टार्टअप्स के साथ और एमएसएमई के साथ ही कोलैबोरेट कर रहा है। तो अब हम तुरंत ही सत्रह अक्टूबर के current affairs में जंप करते हैं। तो ये चार current affairs की हम बात करेंगे। तो सबसे पहले तो भाई जो प्रॉब्लम है राइट टू फ्री फूड में, ये क्या है? एक तो सब्सिडी इनएफिशिएंसी है। रिसर्च बताती है कि 25 से 30 परसेंट जो फूड और फर्टिलाइजर सब्सिडी है वो लोगों तक पहुंच ही नहीं पाती। लॉस लॉसेज जो है वो 50 परसेंट तक हो गए हैं इनएफिशिएंसी और लीकेजेस की वजह से। 16 अक्टूबर को हर साल वर्ल्ड फूड डे जो है वो मनाया जाता है। तो ये रिमाइंडर है हमारे ग्लोबल एफर्ट्स का, ताकि फूड और न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी जो है वो मिले। एग्रीकल्चरल प्रोग्रेस की बात करें तो आपको बता दूं कि जो फूड प्रोडक्शन है वो इम्प्रूव हुआ है। इसमें ज़्यादा बढ़िया सीड्स, ज़्यादा बढ़िया इरिगेशन, फर्टिलाइजर्स, पेस्टिसाइड्स और एडवांस फार्म मशीनरी हमको देखने को मिली है। इसमें फार्मर इंसेंटिव जो है, मतलब किसानों को इंसेंटिवाइज किया गया, input subsidies, higher prices, you know, तो एक तरीके से सब बहुत बढ़िया तरीके से चीज़ें हो रही है। और ग्लोबल फूड इनसिक्योरिटी की बात करें तो एफएओ के हिसाब से लगभग ढाई सौ करोड़ लोग जो हैं वो उनको खाना नहीं मिल रहा है, वो moderate to severe food insecurity जो है वो फेस कर रहे हैं। तो हमारा 2013 में यही एनएफएसए आया था, हर किसी को खाना मिलेगा, राशन की जो दुकानें नहीं होती हैं जो जिनको कंट्रोलर बोला जाता है। तो कंसर्न्स है लेकिन कि भाई कब तक फ्री फूड आप बांटते रहोगे, पॉवर्टी लेवल जो है वो डिक्लाइन हो रहा है। अभी इंडिया गवर्नमेंट जो है नीति आयोग का मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स ने यही बताया कि पॉवर्टी डिक्लाइन हुई है eleven point two eight percent से, बट स्टिल फ्री फूड हम बांटते जा रहे हैं। लेकिन ये ज़रूरी भी है, लेकिन इसमें बेटर ये है ना कि आप उनको खाना कमाना मतलब एक तरीके से उनको आप ऐसा करिए ना कि वो खाना खरीद सके, ना कि आप उनको फ्री बांटे, क्योंकि फ्री चीज़ें कभी बहुत ज़्यादा काम नहीं आती है। अब डिजिटाइजेशन एक सोल्यूशन है, टेक्नोलॉजी को लेवरेज करके यहाँ पे बढ़िया एग्री फूड सिस्टम हम बना सकते हैं ताकि हम नेट जीरो हंगर 2030 तक अवेल मतलब ये अचीव कर सके, ठीक है। और रिफॉर्म की तो ज़रूरत है ही, आर एन डी, एजुकेशन और सैनिटेशन की बात। चैलेंजेस हैं क्योंकि इसमें इतना आसान नहीं रहेगा, क्योंकि पॉलिटिक्स में क्या ये बड़ा मुद्दा बन के आएगा ये देखना पड़ेगा। दिल्ली में एक जनवरी तक, बता दूं जनवरी तक पटाखे और बाकी सारी चीज़ें बंद हैं और एयर क्वालिटी इंडेक्स दिल्ली में वर्सन शुरू हो गया, मतलब नीचे आने लगा, 224 है तो मॉडरेट से पुअर में आ गया। और वही है कि अब दिल्ली जो है वो इसको कंट्रोल करने के मेजर लेगा। तो पुअर ए क्यू आई है 6 अक्टूबर को 212, और आपको बता दूं कि इससे पहले 5 अक्टूबर 2022 को हुआ था, ठीक है। तो वही है कि अभी तो I N D और आई I T M ये कहते हैं कि मॉडरेट लेवल तक जाएगा, लेकिन वेंसडे तक तो कोई मेजर हमको देखने को नहीं मिल रहा है। तो graded response action plan GRAP का स्टेज वन इंप्लीमेंट कर दिया है यहाँ पे दिल्ली ने। तो वही इन्वायरमेंटल मिनिस्टर गोपाल राय कह रहे हैं कि 200 दिनों तक हमने मॉडरेट या सेटिस्फैक्टरी एयर क्वालिटी एक्सपीरियंस की, लेकिन अब थोड़ी सी वर्सन हुई है। वही जो पैडी बर्निंग होती है, स्टबल बर्निंग होती है जो आसपास के प्रदेशों से, तो वहां से यहाँ पे आ रही है। इकोनॉमिक्स में नोबेल प्राइज की अगर बात करें तो यहाँ पे तीन यूएस बेस्ड इकोनॉमिस्ट जैसे डैरन एकोमोग्लू, साइमन जॉनसन और जेम्स ए रॉबिन्सन, इनको 2024 का रिक्स बैंक प्राइज इकोनॉमिक मिला, भाई नोबेल प्राइज इन इकोनॉमिक्स मिला। तो अब वही है कि क्यों बहुत ज़्यादा देश जो है वो रिच है और काफ़ी जो बाकी देश है वो गरीब है इस चीज़ पर। तो सबसे पहली बात तो यही है कि इसमें जो सोसाइटल इंस्टीट्यूशंस वो एक बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं, ठीक है। इंक्लूसिव इंस्टीट्यूशन जो डेमोक्रेसी, रूल ऑफ लॉ और protection of property rights and extractive institution को प्रमोट करते हैं, जिनके पास पावर रहती है और रिसोर्सेज कुछ ही लोगों के हाथ में रहते हैं। तो ये बहुत अजीब बात है, ठीक है ना, जो यहाँ पे बोली गई है कि जहाँ पे डेमोक्रेसी है वहां पे रिसोर्सेज कुछ ही लोगों के हाथ में रहते हैं, और यहाँ पे जो इंक्लूसिव इंक्लूसिव इंस्टीट्यूशंस है वो सिक्योरिटी और इंसेंटिव देते हैं लॉन्ग टर्म इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए, और जो एक्सट्रैक्टिव इंस्टीट्यूशंस है वो अनसर्टेनिटी और एक्सप्लॉयटेशन जो है वो क्रिएट करते हैं। इंक्लूसिव मतलब जो घर के ही होते हैं, घर के इंस्टीट्यूशन, जैसे भारत के जो इंस्टीट्यूशन है, एक्सट्रैक्टिव मतलब बाहर के, ठीक है ना। तो कॉलोनियल इंपैक्ट रहा है हमेशा से डेवलपमेंट पे। तो colonial origins of comparable development, ये जो रिपोर्ट है, ये जो पेपर है, इसने ये बताया कि यूरोपियन कॉलोनाइजेशन ने ये जिनके पास इंक्लूसिव इंस्टीट्यूशन उसको तो लॉन्ग टर्म ग्रोथ मिली, और जो बाहर से आए, जैसे भारत में हम अभी तक कॉलोनियल सिस्टम को फॉलो करते हैं, रिसोर्सेज को जबरदस्त तरीके से एक्सप्लॉइट किया। भारत भारत और चाइना का जो केस है वो इस थ्योरी में फिट नहीं होता है, क्योंकि चाइना बहुत you know China के पास भी इंक्लूसिव इंस्टीट्यूशन नहीं था, लेकिन जबरदस्त डेवलपमेंट हुई है। लेकिन भारत में डेमोक्रेटिक फ्रेमवर्क के बावजूद ग्रोथ स्लो हुई है, समझ रहे हो।
तो वही है, तो इसमें अगर ग्लोबल कंसर्न्स की बात करें तो डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस धीमे धीमे कमजोर हो रही हैं, ठीक है, पब्लिक सपोर्ट फॉर डेमोक्रेसी भी कमजोर हो रहा है, तो ये एक फ्यूचर प्रॉस्पेरिटी के लिए चैलेंज है। आखिरी एससीओ मीट हमारे एस जयशंकर पाकिस्तान में गए हैं, नौ साल बाद सुषमा स्वराज के बाद कोई विदेश मंत्री पाकिस्तान में गया है और मीटिंग भी हो गई है, पंद्रह से सोलह अक्टूबर तक मीटिंग रही और यहाँ पे बोल भी दिया कि ट्रेड और टेररिज्म साथ साथ नहीं चल सकते। इससे पहले दो हज़ार तेईस में बिलावल भुट्टो आए थे गोवा में, लेकिन तीन सौ सत्तर का हवाला दे गए तो फिर यहाँ पे दिमाग खराब हो गया सबका। तो एससीओ समिट वैसे तो भारत बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं रहता एससीओ समिट में, आपको मैं ये भी बता दूं, हो सकता है आगे आने वाले समय में भारत इससे ऑप्ट आउट भी कर जाए, लेकिन फिर भी क्योंकि हम अभी तो इससे मेंबर हैं, दस मेंबर्स हैं, तो ध्यान देना पड़ेगा। तो भारत तो दो हज़ार उन्नीस के बाद तो वही है कि भारत कह रहा है कि आतंकवाद पे देखिए आप और पीओके पे बात करेंगे, और पाकिस्तान कह रहा है कि तीन सौ सत्तर हटाएंगे, आ, मतलब इसको वापस रीइंस्टेट करेंगे, तभी हम आगे बात होगी। डोमेस्टिक इनस्टेबिलिटी पाकिस्तान की लगातार बढ़ती जा रही है और दो हज़ार पंद्रह वही बता रहे हैं कि जब सुषमा स्वराज गई थी तब बायलेटरल टॉक्स हुई थी, पीएम मोदी ने भी सरप्राइज विजिट किया था, लेकिन अब ऐसा कुछ हमको देखने को नहीं मिल रहा है। हालांकि दो हज़ार इक्कीस में हमने बॉर्डर सीज फायर किया है। तो ये लेक्चर था, दोनों दिन के current affairs मैंने आपको बता दिए। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing.